नमस्कार। उपाय तो आपने बहुत सारे किए होंगे अपने व्यापार को बढ़ाने के लिए, अपनी दुकान में ग्राहकों को लाने के लिए और धन वृद्धि के लिए, लेकिन इस वीडियो में जो उपाय बताया जा रहा है वो सबसे अलग है। इस उपाय को यदि आप करते हैं तो आप कुछ ही दिनों में चमत्कारिक रूप से अपनी दुकान में ग्राहकों की बढ़ती हुई भीड़ को अपनी आंखों से देखेंगे और आप पाएंगे कि वास्तविकता में पहले से अधिक लाभ आप कमा रहे हैं। तो इसके लिए आपको एक प्रयोग करना पड़ेगा और वो प्रयोग किस चीज का है, किस प्रकार से करना है, यह सब हम इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को बताएंगे। तो ये जो प्रयोग है ये धन वृद्धि के लिए, दुकान में ग्राहकों को बढ़ाने के लिए। यदि आप दुकान खोलते हैं और पूरा पूरा दिन निकल जाता है, आपके पास ग्राहक नहीं आते या बहुत कम आते हैं, आप देखते हैं कि आपके आसपास की दुकानों पर भीड़ है लेकिन आपके दुकानों दुकान पर भीड़ ही नहीं है, तो ये उपाय आपके लिए है, आपको जरूर करना चाहिए। अगर आपका ऑफिस है, ऑफिस के अंदर भी आपको क्लाइंट्स नहीं मिलते तो भी आपको यह उपाय अपने ऑफिस के लिए कर लेना चाहिए और कुछ ही दिनों में आपको रिजल्ट मिलेगा। उपाय कैसे करना है उसे समझ लेते हैं। यह उपाय आपको करना है जलकुंभी से। जलकुंभी एक प्रकार का पौधा होता है जो कि रुके हुए पानी के अंदर उत्पन्न हो जाता है। यह बड़ा ही आश्चर्यचकित करने वाला पौधा है, क्योंकि ये क्या करता है कि ये पौधा पानी के अंदर जो भी ऑक्सीजन होती है उसको खींच लेता है और बहुत तेजी से पनपने लगता है, यानी कि बढ़ने लगता है। हर व्यापारी भी यही चाहता है कि उसका व्यापार तेजी से बढ़ने लगे और हर व्यापारी ये भी चाहता है कि उसका व्यापार तेजी से बढ़े, साथ ही साथ सारे के सारे ग्राहक जो और दुकानों पर हैं वो भी उसकी दुकान पर आ जाएं। ये जलकुंभी भी ऐसा ही करती है। जलकुंभी क्या करती है कि पानी के अंदर जितनी भी ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन कौन है? बृहस्पति। जन्म कुंडली के अंदर बृहस्पति को ऑक्सीजन, प्राणवायु कहा गया है और व्यापार की वृद्धि के लिए भी बृहस्पति को देखा जाता है, क्योंकि बुध व्यापार का कारक है और वृद्धि बृहस्पति के हाथों में है। तो जो जलकुंभी है ये पानी के अंदर से ऑक्सीजन को खींच करके बहुत तेजी से बढ़ती है और दिन पे दिन ये बढ़ती चली जाती है। और एक बार जब इसकी वृद्धि शुरू हो जाए तो इसको वहां से खत्म करना बड़ा मुश्किल पड़ता है, यानी कि ये समाप्त नहीं होती उस जगह से। इसलिए खास करके ऐसी जगहों पर जलकुंभी लगाई जाती हैं जैसे कि बहुत गंदा और सड़ने वाला पानी होता है, उसको सुखाने के लिए या उसको इस तरह से करने के लिए कि जलकुंभी लगा करके ना उसके उस गंदे पानी को रोका जा सके। तो जलकुंभी बहुत चमत्कारिक जड़ी है। इसका प्रयोग जो आपको करना है वो इस प्रकार से करना है कि जलकुंभी आप ले आइए, या तो आपको ताज़ी मिल जाए तो आप ताज़ी किसी पानी में अगर उग रही हो रुके हुए पानी के अंदर, और यदि आपको पहचान हो इसकी, चूँकि आप फोटो देख रहे हैं जलकुंभी का, इस प्रकार से दिखती है ये, और आप इसको ले आइए। और अगर आपको ये ना मिले, ताज़ी ना मिले, तो जो पुराने पंसारी होते हैं उनके पास भी आपको ये सूखी हुई मिल जाएगी। तो जलकुंभी बोल करके आप उन पंसारी से आप इनको इसको लेकर के आ सकते हैं। अब जलकुंभी लाने के बाद आपको क्या करना है, आपको एक पीले रंग का कपड़ा लेना है, चौकोर, यानी कि एक रूमाल लेना है पीले रंग का। उस रूमाल को बिछा करके अपने घर के मंदिर के अंदर गुरुवार को ये प्रयोग होगा और उस रूमाल को अपने घर के मंदिर में बिछाकर उसके ऊपर जल कुंभी को रख देना है। और रखने के बाद में आपको गंगा जल में धो लेना। गंगा जल में धो करके तब आप जलकुंभी को रखिएगा रूमाल के ऊपर और उसके बाद आप उस पर छींटे लगा दीजिएगा केसर की। थोड़ा सा केसर गंगा जल में घोलकर उसकी छींटें आप जलकुंभी के ऊपर लगा दीजिएगा। और उसके बाद भगवान श्री नारायण से, भगवान श्री विष्णु से आप प्रार्थना कीजिएगा कि वह आपके व्यापार में वृद्धि प्रदान करें। और उसके बाद इस रूमाल को लेकर के इस रूमाल की पोटली बना लेना और पोटली बना करके अपने व्यवसाय स्थल पर यानी कि अपने व्यापार स्थान पर आप इस जल कुंभी वाली पोटली को लटका देना। आपको उसको ऐसे लटकाना है कि आने जाने वाले व्यक्ति की इस पर नज़र पड़ती रहे, तो ऐसे आप इसको लटका दीजिएगा। और याद रखना, एक बार इसको लटका देने के बाद आप इसको दोबारा छुएंगे नहीं, यानी कि लटकी रहेगी और साल में एक बार आप इसको बदलते रहेंगे। तो इस प्रकार से आप इसका प्रयोग करिए और चमत्कारिक रूप से आपको इसका लाभ मिलेगा। निश्चित तौर पे आपको इसका लाभ मिलेगा। बहुत लोग इसका लाभ लेते भी हैं, ठीक है ना। तो ये बहुत आवश्यक जानकारी है। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा और इस प्रयोग को करिएगा। ऐसी ही नई नवीन जानकारी के साथ हम अगली वीडियो में आपसे मिलते हैं। तब तक के लिए विदा लेते हैं। नमस्कार।